छिंदवाड़ा जिला में दो दिन पहले सिहोरा में हुई लूट का राज खुल गया है। गल्ला व्यापारी से दो लाख पचहत्तर हजार रुपए लूटने वाले लड़के छिंदवाड़ा के निकले।
इनमें पांच लड़के 18 से 21 साल के हैं और कुछ नहीं करते हैं, लेकिन शौक था कि एप्पल का मोबाइल चलाना है तो वो लुटेरे बन गए। इनमें से एक आरोपी नाबालिग है। थाना चौरई में फरियादी नीलकंठ पिता देवीलाल साहू उम्र चौपन साल माचागोरा चौरई निवासी ने बताया था कि 28 जून को गल्ला मंडी से पैसे लेकर अकेला वापस माचागोरा आ रहा था। शाम सात बजे ग्राम सिरुआमाल के पास छह लोगों ने आग में मिर्ची डालकर उसके दो लाख पचहत्तर हजार लूट लिए थे। घटना की सूचना पर एसपी मनीष खत्री के मार्गदर्शन और एएसपी अवधेश प्रताप सिंह के निर्देशन में हुई विवेचना के दौरान चौरई एसडीओपी सौरभ तिवारी के नेतृत्व में थाना प्रभारी चौरई दिलीप पंचेश्वर द्वारा दो पुलिस टीम गठित कर तकनीकी संसाधनों, साइबर सेल एवं छिंदवाड़ा शहर से चौरई की ओर जाने वाले मुख्य मार्गों में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को बारीकी से खंगाल कर एवं मुखबिर तंत्र सक्रिय कर पुलिस टीम ने अज्ञात आरोपियों की तलाशी की। कुछ घंटों में ही घटना का मुख्य आरोपी अनस पिता सलीम उद्दीन उम्र 20 वर्ष रॉयल चौक छिंदवाड़ा निवासी मिल गया और पूछताछ में तोते की तरह कहानी सुना दी। आरोपी अनस ने बताया कि वह ट्रांसपोर्ट में काम करता है। आए दिन उसका कुसमैली गला मंडी में आना जाना रहता है। वहां पर किसान व्यापारी अपना अनाज बेचकर नकदी पैसा लेकर जाते हैं। घटना वाले दिन एक व्यक्ति मंडी से चौरे की तरफ मोटरसाइकिल की डिक्की में पैसों से भरा थैला रखकर निकला। ये बात मैंने अपने दोस्तों साकिब, ओम यादव, अब्दुल हसन, मोहम्मद सलमान अंसारी, बाल अचारी सभी रॉयल चौक छिंदवाड़ा निवासी को बताया। सभी अलग अलग गाड़ियों से वहां पर पहुंचे और लूट की वारदात को अंजाम देकर मोटरसाइकिल व स्कूटी में बैठकर छिंदवाड़ा की तरफ तेजी से भागे और अनस उद्दीन के घर पर पहुंचे। अनस के घर में थैले में रखे पैसों का आपस में बंटवारा कर दिया। घटनाक्रम के आरोपी क्रमश अनसुद्दीन पिता सलीम उद्दीन उम्र 20 वर्ष, साकिब अहमद पिता जफर अहमद उम्र 21 वर्ष, ओम यादव पिता छोटू यादव उम्र 20 वर्ष, अबुल हसन पिता अनवर अहमद उम्र 18 वर्ष, मोहम्मद सलमान अंसारी पिता फारूक अंसारी उम्र 18 वर्ष और एक बाल अपचारी सभी रॉयल चौक छिंदवाड़ा निवासी से विवेचना के दौरान बारीकी से पृथक पूछताछ करने पर सभी ने घटना करित करना स्वीकार कर दिया और उन्होंने बताया कि पैसे कमाई का कोई साधन नहीं है, शौक पूरे करना जिसमें महंगे मोबाइल जैसे एप्पल रखने का शौक है और इसी कारण घटना को दोस्तों के साथ मिलकर अंजाम दिया है। आरोपी गणों से कुल नकदी दो लाख पचहत्तर हजार रूपए व घटना में प्रयुक्त एक मोटरसाइकिल व एक स्कूटी को बरामद कर सभी आरोपी गणों को विधिवत गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया गया है। इस केस को क्रैक करने में चौरई एसडीओपी सौरभ तिवारी, थाना प्रभारी चौरई दिलीप पंचेश्वर, सौनी सुशील त्रिपाठी, असगर अली, सतीश दुबे, हिरेसी नागेश्वर, प्रार दिनेश यादव, आर राजू भारती, सतीश बघेल, कन्हैया सनोडिया, योगेश मालवी, प्रकाश साहू, अभिषेक सनोडिया, साइबर सेल से नितिन और आदित्य की सराहनीय भूमिका रही। INBCN NEWS के लिए चौरई से राजेश उइके की रिपोर्ट।
125 वर्षों से महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था पुणे द्वारा संचालित Cummins College of Engineering for Women Nagpur, एकमात्र इंडस्ट्री सहायक कॉलेज, सर्वाधिक core placement, 100% internship, sanitised hostel और हाइजेनिक मेस सुविधा, बस सुविधा, स्कॉलरशिप। आज ही प्रवेश ले। कमिंस ब्रांच कुठलीही असो, माझी निवड कमिन्स nagpur.